सभी को नमस्कार। बचपन पाठ लेखिका krishna sobti के द्वारा लिखा गया संस्मरण है, यानी उन्होंने अपने बचपन की खट्टी मीठी यादों से पाठकों को परिचित करवाया है। आज के वीडियो में हम कहानी का सारांश पढ़ेंगे और इसे समझने की कोशिश करेंगे। तो लेखिका यहाँ पर कहते हैं कि वह उम्र के हिसाब से किसी की दादी, नानी, बड़ी बुआ या बड़ी मौसी भी हो सकती है, परंतु वैसे उसके परिवार में सब उन्हें जीजी के नाम से ही पुकारते हैं। लेखिका अपने पहनावे में आए हुए बदलाव के बारे में कहते हैं कि वे रंग बिरंगे जैसे नीला, जामुनी, ग्रे, काला ऐसे कपड़े पहना करती थी। अब वे सफ़ेद रंग के कपड़े पहनना पसंद करती हैं। बचपन में उन्हें फ्रॉक, निक्कर, स्कर्ट, लहंगे आदि कपड़े जिसमें चूड़ीदार, घेरदार कुर्ते आदि भी थे, वो पहनना पसंद था। लेकिन बचपन की कुछ फ्रॉक तो उन्हें आज भी याद हैं। लेखिका को अपने मोजे और स्टॉकिंग भी याद हैं जो उन्हें खुद को ही धोने पड़ते थे, अपने नौकरों को नहीं दे सकती थी धोने के लिए। अपने जूतों को भी रविवार के दिन खुद ही पॉलिश करनी होती थी। लेखिका को नए जूतों के बजाय पुराने जूते पहनना पसंद था, क्योंकि नए जूतों से उनके पैरों में छाले पड़ जाते थे। सेहत को ठीक रखने के लिए उन्हें हर शनिवार को कैस्टर ऑयल पीना होता था। लेखिका बताती हैं कि उन दिनों रेडियो और टेलीविज़न नहीं हुआ करते थे, कुछ घरों में ही ग्रामोफोन होते थे। लेखिका के अनुसार अब तो खाने का भी बदलाव हो गया है। पहले की कुल्फ़ी आइसक्रीम में और कचौड़ी समोसा पैटीज़ में बदल गए हैं। बचपन से लेकर के आज तक हुए बदलाव को भी वह यहाँ पर बताती है। यहाँ तक कि शरबत भी कोक पेप्सी बन गए हैं। लेखिका के घर के पास ही मॉल था, लेकिन हफ्ते में एक ही बार उन्हें चॉकलेट खरीदने के लिए छूट दी जाती थी। उन दिनों लेखिका के पास ही सबसे अधिक चॉकलेट हुआ करती थी। उन्हें चना जोर गरम और अनारदाने का चूर्ण बेहद पसंद था। लेखिका को अब भी चने जोर गरम का स्वाद पहले जैसा ही लगता है। लेखिका ने अपने बचपन के दिनों में शिमला के ब्रिज पर बहुत मज़े किए हैं। घोड़ों की सवारी भी की थी। सूर्यास्त के समय दूर दूर तक फैले पहाड़ काफ़ी मनोरम दृश्य दिखाते थे। चर्च की बजती हुई घंटियों का संगीत सुनकर के ऐसा लगता था मानो प्रभु यीशु कुछ कह रहे हों। स्कैंडल पॉइंट के सामने शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना था। पिछली सदी के हवाई जहाज़ भी देखने को मिल जाया करते थे। लेखिका को हवाई जहाज़ के पंख किसी भारी भरकम पक्षी के लगते थे जो उन पंखों को फैलाकर उड़ रहा हो। गाड़ी के मॉडल वाली दुकान के पास ही चश्मे की दुकान को लेखिका नहीं भूलती हैं, क्योंकि उनका पहला चश्मा उसी दुकान से बनवाया गया था। वहाँ के डॉक्टर अंग्रेज़ थे। शुरू शुरू में लेखिका को चश्मा लगाना काफ़ी अजीब लगता था। डॉक्टर ने उन्हें बताया कि कुछ दिनों में उनका चश्मा उतर जाएगा, लेकिन लेखिका कहती हैं कि आज तक उनका चश्मा नहीं उतरा। जब उन्होंने पहली बार चश्मा लगाया तो उनके भाइयों ने उन्हें काफ़ी चिढ़ाया था, लेकिन धीरे धीरे उन्हें चश्मा लगाने की आदत हो गई थी। उस टोपे, काली फ्रेम के चश्मों और भाइयों के द्वारा लंगूर कहने को याद करती हैं लेखिका। अब लेखिका को हिमाचली टोपी पहनना पसंद है और उन्होंने कई रंगों की टोपियाँ जमा कर ली हैं। इस तरह से ये है हमारा आज का संस्मरण जो लिखा है कृष्णा सोबती जी के द्वारा। Thank you.